अगर आप लोग चाहें तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं मेरे बदर प्रिविएस वीडियो में देख सकते हैं आई आज का क्वेशन देखा जाए तो ये क्वेशन ये कह रहा है कि आपको ये चेक करना है कि इस question में मतलब यह जो तीनों part है आपके इस question के इसमें आपको check करना है कि जो first polynomial है वो जो इस मतलब इसमें जो दूसा polynomial उसका एक factor है की नहीं जैसे देखें यह वाला जो t square minus 3 है वो इसका factor है की नहीं x square plus 3 x plus 1 इसका factor है की नहीं और यह वाला जो polynomial है वो इस polynomial के factor है की नहीं by dividing second by first कि second polynomial को first polynomial से आपको divide करना है और फिर आपको यह बताना है कि यह इसका factor है की नहीं देखें जो जो factor को concept है वो यह है कि अगर t square minus 3 इसको completely divide कर दे मतलब रेमेंटर अगर 0 आ जाता है यह वाला जो आपका polynomial है t square minus 3 वो इसका factor होगा same जो procedure होगा कि अगर यह वाला भी इसको भी completely divide कर दे और यह वाला भी इसको completely divide कर दे मतलब रेमेंटर अगर 0 आ जाए तो यह सब अपने corresponding जो आपके यह है polynomial से उनके factors होंगे तो आए उसको solve करके देखते है क्या यह polynomial से इनके factors हैं की नहीं जो first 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 polynomial है वो second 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 के factors हैं की नहीं तो आजए पहला बाला solve करते हैं आपको उसने काया कि by dividing की आपको divide करना है किसको second polynomial को by first polynomial से तो second polynomial कौन सा है यह यह dividend हो गया तो यह जाएगा 2T to the power 4 plus 3TQ minus 2T square minus 9T और minus कितना है 12 इसको divide करना है T square minus 3 यानि कि यह divisor हो गया student से T देखके आप घब रहा है यह T variable का polynomial है मैंने आपको polynomial की जब definition बताया थी तो मैंने बताया था representation में कि किसी भी variable का आपका polynomial हो सकते है आप X variable का polynomial देखते हैं इसमें कोई बात नहीं यह T variable का polynomial है तो आई इसे divide करते हैं तो divide करने के rule मैंने आपको आपको प्रिवेस वीडियो में बताया हुआ है कि आप इस polynomial में T की maximum power वाला term देखे तो यहाँ पर T की maximum power वाला term है वो 2T to the power 4 है और जो प्रिविजर है उसमें T की जो maximum power है वो देखे तो T की maximum power होला term यह T square है तो आपको करना क्या है कि आप T square को किस से multiply करें कि 2T to the power 4 आ जाए और sign भी plus का होना चाहिए क्योंकि जो इसका sign है तो आप लोग कहेंगे कि sir 2T square तो अगर 2T square से T square को multiply किया तो कितना हो गया 2T to the power 4 वह आप इसके नीचे लिख लिए फिर 2T square से 3 को multiply करेंगे minus का 3 है तो कितना हो जाएगा minus 6T square तो आप खोजे कि यहाँ पर T square वाला term है क्या है तो T square वाला term यह है तो इसके नीचे लिखेंगे तो ये हो जाएगा 32006 minus 60 square अब इसका हम subtraction करते हैं तो देखे इसका plus का sign है तो ये change हो जाएगा minus हो जाएगा और ये already minus का है तो जब आप इसको subtract करेंगे तो इसका sign change हो जाएगा ये plus हो जाएगा तो जब आप इसमें से इसको minus करेंगे तो ये तो already cancel हो गया इसके नीचे करेंगे तो यह आपका एज़िट आ जाए गए यानि कि 3T क्यूब हो गया अब देखेंगे माइनस 2T स्क्वाइर में से जब आपने 60 स्क्वाइर को माइनस किया तो तो यह कितना आ गया 4T स्कॵाइर तो यहाँ पर कितना हुज आपका 4T स्क्वाइर ऐसे आप माइनस 9T में से जीरो को एड़ करेंगे या सब्स्टेट करेंगे तो यह दो इतना ही आ जाएगा माइनस 9T और लास्ट वन हुज जाएगा अज़ेट माइनल इसी तरह से कितना हो जाएगा माइनस का 12 हो गया अब students क्या करना है आपको कि t square minus 3 से इसको divide करना है देखे students यह division तब तक चलता रहेगा जब तक कि इस वाले polynomial की degree इस वाले polynomial से यानि कि जो remainder की degree है वो आपकी जो divisor है उसकी degree से छोटी न हो जाए तो देखे students यहाँ पर अब आ maximum power का जो term है वो कौन सा है तो वो है 3tq तो आप t square को किस से multiply करेंगे कि 3tq आ जाए तो obviously जो हमारा answer होगा वो होगा देखे 3t तो 3t से आपने t square को multiply किया तो कितना हो गया 3tq 3t से आप minus 3 को multiply करेंगे तो minus 90 हो जाएगा और minus 90 वाला term यहाँ दिखे आपको जो degree आ रहे है जैस अब आप यगी इसका subtraction करते हैं तो पॉजटिव है तो जब आप इसमेंसे सक undermatch करेंगा तो इसका sign चेंज हो जाएगा तो यह negative हो जाएगा यह हो जाएगा इसके नीचे कुछ है नहीं तो आप zero assume कर सकते हैं इसके भी नीचे कुछ नहीं है तो आप इसको zero assume कर सकते हैं तो यह तो cancel out हो गया 40 square में से आप zero को subtract करेंगे तो वह आजाएगा 40 square और यह भी आपका क्या हो जाएगा देखिए यह minus था यह minus 90 है तो जब आप इसमें से इसको subtract करेंगे तो इसका sign भी change हो जाएगा यह plus का हो जाएगा और यह cancel out हो जाएगा बचा कि आपके पास minus 12 अब students देखिए यह last time है यहाँ पर देखिए degree same है तो भी आप इसको divide कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए यह आपके पास 40 square है plus का तो आप t square को किस से multiply करेंगे कि 4t square आजाए तो हमारा answer होगा plus 4 तो force इसको multiply किया तो यह हो गया 4t square और force हमने minus 3 को multiply किया तो minus 12 आगया अब इसका subtraction करेंगे तो इसका sign plus से तो negative हो जाएगा और यह minus से तो यह plus हो जाएगा यानि कि यह भी cancel out हो जाएगा और यह भी cancel out हो जाएगा तो finally जो हमारे पास जो remainder आया वो 0 आगया तो remainder 0 आने का मतलिए यह है कि यह जो t square minus 3 है वो इस polynomial का divisive एक factor है यानि कि यहाँ पर आप कह सकते हैं कि t square minus 3 is a factor of this polynomial आई यो students का जो second part है उसे देखते हैं second part है उसमें क्या है हमारे पास second part में है कि हमें क्या करना है कि इस polynomial को x square plus 3 x और प्लस 1 से डिवाइड करना है तो देखिए जो हमारा dividend है वो है 3 x to the power 4 plus 5 x cube minus 7 x square plus 2 x और प्लस 2 इसको डिवाइड करना है हमें x square plus 3 x और प्लस 1 से तो आई ये students इसे देखते हैं कि क्या ये डिविजर है की नहीं तो देखिए यहाँ पर x की maximum power वाइड टम 3 x to the power 4 है और यहाँ पर x square है तो x square को हम किसे multiply करेंगे कि 3 x to the power 4 आजाए तो हमारा answer होगा 3 x square से तो 3 x square से इसको multiply किया तो 3 x to the power 4 हो गया 3 x square से 3 x को multiply करेंगे तो plus का 9 x cube आएगा और x cube वाला term ये है तो यह हो जाएगा 9 x cube और 3 x square से 1 को multiply करेंगे तो यह हो जाएगा प्लस का 3 x square अब इसका subtraction करते हैं तो ये इसका sign minus हो जाएगा ये भी minus का हो जाएगा क्योंकि plus से तो minus हो जाएगा और ये भी plus से तो minus हो जाएगा ये cancel out हो गया 5 में से 9 less होगा तो यह जाएगा minus का 4 x cube और minus 7 और ये minus 3 x square हो गया तो यह दोनों add हो जाएंगे, कि वाज़ेगा 10x square, प्लस जो बचा है वो as it आ जाएगा, 2x और प्लस कितना हो गया, 2, अब आपको क्या करना है यहाँ पर, कि x square प्लस 3x प्लस 1 से इसको divide करना है, तो x square को किस से multiply करेंगे, कि minus का 4x cube आजाए, तो हमारा जो answer होगा, वो होगा minus 4x, तो minus 4x से हमने इसको multiply किया, तो यह minus 4x cube आगया, फिर minus 4x से plus के 3x को multiply करेंगे, तो minus 12x square हो जाएगा, फिर minus 4x से 1 को multiply करेंगे, तो minus का कितना हो जाएगा, 4x, इसका subtraction करते हैं, तो इसका sign change हो जाएगा, यह भी minus का plus हो जाएगा, और यह भी minus का plus हो जाएगा, तो यह तो cancel out हो गया, अब देखें, यह plus 12x square है, और यह minus का 10 है, तो 12 में से 10 less हो जाएगा, 2x square, और यह हो जाएगा, यह भी plus हो गया, तो 2x और plus 4x हो जाएगा, हमारे पास 6X और प्लस कितना हो गया 2 अब देखें यहां पर जो X की maximum power वाला term है वो है 2X square और यहां पर X square है तो X square को किस से multiply करेंगे कि 2X square आ जाए तो हमारा answer होगा 2 तो 2 से हमने इसको multiply किया तो हो गया 2X square 2 से plus के 3X को multiply किया तो 6X और 2 से हमने 1 को multiply किया तो यहागया प्लस का 2 इसका subtraction देखते हैं इसका subtraction हो जाएगा देखें इसका sign क्या है प्लस तो यह minus हो जाएगा यह भी plus है तो यह minus हो जाएगा यानि कि 2X square minus 2X square cancel out 6X minus 6X cancel out और 2 और minus 2 cancel out तो यह 0 0 और फ्लस जीरो यह तीनों यानिकि इस case में भी हमने देखा कि जब हमने एकस को प्लस 3 X प्लस वन से इस polynomial को डिवैड कहा तो reminder कितना आ गया 0 यानिकि हम के एक कहेंगे कि हमारा जो दूसरा पार्ट का उसमें भी x square plus 3x plus 1 is a divisor of यानिकि यह भी ओके था और यह भी यानिकि यह वाला polynomial second वाले polynomial का divisor था यहां भी जो first वाला polynomial है वो second वाले polynomial का divisor है आईए students अब हम third वाला question third जो part है उसे देखते हैं students जो हमारा third part है उसमें जो dividend है वो है x to the power 5 minus 4 x q plus x square plus 3x और plus 1 और जो divisor है वो है x square minus 3x और plus 1 तो आईए students यहां पर जो x की maximum power है वो plus का है x to the power 5 तो x q को हम किस से multiply करें कि x to the power 5 आजाए तो हमारा answer होगा x square तो x square से x q को multiply किया तो x to the power 5 x square से minus 3x को multiply करेंगे तो कितना आजाएगा minus 3x cube आजाएगा और x square से plus 1 को multiply करेंगे तो आजाएगा plus x square आएए इसका subtraction करते हैं यह minus हो जाएगा क्योंकि यह plus था तो जब आप subtract करोगे तो इसका change जाएगा minus minus का क्या हो जाएगा plus और यह plus का हो जाएगा minus तो यह तो cancel out हो गया अब देखे यह है minus 4x cube और यह है plus का 3x cube तो यह जो छोटा वाला नंबर है वो plus का है और जो बड़ा वाला नंबर है वो क्या है negative है तो यह आजएगा minus का x cube इससे समझ रहेंने students आप यह देखे minus 4x cube है और नीचे क्या है plus 3x cube है तो इसको 3x cube में से 4x cube जब आप subtract करेंगे तो minus का x cube आजएगा यह तो cancel out हो जाएगा देखे यह plus का और यह minus का तो यह cancel out हो जाएगा यहां बचेगा आपका plus का 3x और प्लस 1 अब देखे यह x cube है और यहां minus का x cube यानिकि आप किस से multiply करेंगे x cube को किस से multiply करेंगे कि minus x cube आजए तो हमारा answer वेगा minus 1, तो minus 1 से मनें को multiply किया तो minus x3 हो गया minus 1 से plus minus 3x को multiply करेंगे तो plus 3x हो जाएगा और minus 1 को multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा plus 1 है तो यह minus 1 हो जाएगा तो देखेंट अब इसका subtraction देखते हैं तो जब आप इसOOD सबस्ट्रीयक्शन केरेंगे तो साइन माइनस का हो जाएगा और इसमें से इसको सब्स्टेट करेंगे तो माइनस का प्लस हो जाएगा तो यह कैंसल आउट कैसे देखिए यह माइनस का एक्स क्यूब है और यह प्लस का एक्स क्यूब है तो जो हमने इसका सम पूलिमेल आया आपके पास उसकी ढीकरी है यहां पर आगर आगर इक्री देखिचा के यहां पर आपके बार जीरो है तो आप रर इसको करेगा नहीं तो इसकेस में रिमैंडर हमारे पास पॉलिनोमल का वो second part का जो पॉलिनोमल है उस कर डिविजदर नहीं है तो I hope students आपको ये जो वीडियो है ये जो question है वो अच्छे से समझ में आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो please like, share, comment जरू करिएगा subscribe करिएगा और bell icon को भी जरूर दबाएगा तकि मेरे next वीडियो की notification आपको properly मिल जाए thank you so much